आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ताली बजाइए। देखिए, मैं बहुत ही ये बहुत देखिए इसमें मैं Rahul Gandhi की बड़ी तारीफ करूंगा। बिल्कुल, पिछले चार साल से मैं अपने लेक्चर्स में जब भी इस तरीके के होते हैं तो मैं हमेशा बोलता हूं कि पब्लिक डिबेट होनी चाहिए। सिर्फ Rahul Gandhi PM Modi के बीच में नहीं, जितने भी लीडर जो अपनी दावेदारी पेश कर रहे हैं, चाहे अगर वो लेजिस्लेटिव चुनाव भी क्यों ना हो, मतलब अगर मान लीजिए विधानसभा के चुनाव हो तो भी डिबेट होनी चाहिए, बहस होनी चाहिए। बहुत अमेरिका में होता है ये, अमेरिका में तीन डिबेट्स होती हैं, अभी होंगी। जो भी रिपब्लिकन्स की तरफ से खड़ा होगा और डेमोक्रेट्स की तरफ से तो जो बाइडन है, रिपब्लिकन डोनाल्ड ट्रंप ही होंगे जहां तक, तो दोनों के बीच में होगी, होती है तीन डिबेट्स। इससे अच्छा कुछ भी नहीं होता। मैं आपको पहले बताता हूं पूरा कंटेक्स्ट क्या है। देखिए, यहां फॉर्मर जज मदन बी लोकूर और अजीत पी शाह और एक सीनियर जर्नलिस्ट एन राम ने एक लेटर लिखा था, दोनों को, PM Modi को भी और Rahul Gandhi को भी। अब उसमें एक पब्लिक डिबेट की बात की गई थी कि आप डिबेट करिए दोनों, एक जर्नलिस्ट होगा, न्यूट्रल जर्नलिस्ट, इधर PM Modi, इधर Rahul Gandhi, ठीक है, दोनों लोग खड़े होंगे और दोनों एक दूसरे से बहस करेंगे। अब ये बहस जो आरोप प्रत्यारोप लगाए गए हैं, जो चैलेंजेस हैं, आगे आने वाले समय में आप देश की प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करेंगे, जो आपके मैनिफेस्टो में लिखा है एक एक चीज पे, जैसे वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की बात हो रही है, PM Modi ने काफी आरोप लगाया है। पीठ पीछे बात करना दोस्तों बहुत अलग बात है। Rahul Gandhi पीठ पीछे बहुत कुछ बोल देंगे, PM Modi पीठ पीछे बहुत कुछ बोल देंगे अपनी रैलीज में। कन्फ्रंट करिए, ये बेस्ट होता है, बेस्ट। अब यहां पे देखिए, ये बातें बड़ी उठी कि क्या ऐसा होना चाहिए, क्योंकि अभी इलेक्शन टाइम है, पांच जून को रिजल्ट भी आएगा। हालांकि मुझे लगता है बेटर टाइमिंग था इलेक्शन से पहले, वोटिंग से पहले ही अगर ऐसी डिबेट हो जाती तो कमाल होता, लेकिन अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है। तो अब यहां पे Rahul Gandhi ने इस इनविटेशन को एक्सेप्ट कर लिया है। हालांकि बीजेपी ने कहीं ना कहीं नकारा है और बोला कि हम एक्सपेक्ट नहीं, एक्सेप्ट नहीं करेंगे, लेकिन Rahul Gandhi कह रहे हैं कि ये पॉजिटिव इनिशिएटिव होगा सारी पार्टीज के लिए कि आप अपना विजन तो प्रेजेंट करें, एक हेल्दी डेमोक्रेसी के लिए अपना विजन प्रेजेंट करें कि आप सोचते क्या हैं। कांग्रेस इस इनिशिएटिव को welcome करता है, ये पूरा लेटर लिखा हुआ है, और हम यही और देश ये एक्सपेक्ट करता है कि प्रधानमंत्री भी इस डिबेट में पार्ट लेंगे। मैंने डिस्कस किया कांग्रेस प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे से, मैं इस डिबेट के लिए एग्री करता हूं। इसमें हमारा विजन जो है वो समझ में आएगा, इन्फॉर्म्ड चॉइसेस का लोग जो है वो अवेयर होंगे जो भी हम चॉइसेस करते हैं, और ये बहुत ही क्रिटिकल होगा। जितनी भी प्रॉब्लम्स है, जो भी एलिगेशंस एक दूसरे पे लगाए जाते हैं वो बहुत सही रहेगा। प्रिंसिपल पार्टीज जो हैं वो इस समय इलेक्शन लड़ रही हैं, तो चाहे मैं हूं चाहे कांग्रेस प्रेसिडेंट हूं, ये बहुत ही खुशी की बात होगी कि अगर हम इस तरीके की डिबेट में पार्टिसिपेट करते हैं। हमको बस आप ये बताओ, कब और कहां प्रधानमंत्री डिबेट करेंगे, ठीक है, कहां वो पार्टिसिपेट करेंगे, उसके बाद फिर हम डिटेल्स और फॉर्मेट ऑफ द डिबेट कैसी होगी उस पर बात कर सकते हैं। अभी ये वैसी चिल्लम चिल्ली वाली तो होगी नहीं, डिबेट कैसी होती, थोड़ा बहुत तो होता ही है, ठीक है, वरना फिर बहस कैसी। लेकिन एक पार्ट बोलता है, दूसरा चुप रहता है, फिर दूसरा बोलता है, यू नो, ऐसे सवाल। डिबेट का एक्चुअल में मतलब यही है। डिबेट मतलब ये नहीं कि आप रॉन्ग हो या ऐसे सुप्रीमेसी के लिए, डिबेट मतलब कॉमन कंसेंसस है ना। यही तो हमारे यहां तो यही कल्चर रहा है भारत में तो। भारत में तो भैया यही शंकराचार्य ने ये कल्चर, आप ये समझिए कि डिबेटिंग का, शास्त्रार्थ का तो कल्चर रहा है हमारे, तभी तो हमारी सिविलाइजेशन इतनी ज्यादा फली फूली है। अगर आप एक दूसरे से बहस करते हो तो उसमें बहुत सारे पॉइंट सामने आते हैं, ठीक है, आपने कुछ बोला, हमने कुछ कहा, तो सवाल पूछे जाते हैं और उस सवाल से ही सोल्यूशन निकलते हैं, तो ये तो बहुत ही अच्छा होगा। तो यहां लेटर में यही बोला है कि अगर लोग जो है हमारे रिस्पॉन्स को सुनेगी तो वो अच्छा इंफॉर्म्ड डिसीजन जो है वो ले पाएगी। तो इसलिए पब्लिक के वेलफेयर में हम बिल्कुल तैयार हैं और इसीलिए हम चाहते हैं कि जो सिटीजन्स हैं सबसे ज्यादा फायदा उन्हीं को ही होगा। तो जो मदन पी लोकूर है, आपको पता है कि फॉर्मर जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट थे, और जो एपी शाह है वो फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ दिल्ली हाई कोर्ट थे, और N Ram editor in chief है द हिंदू के, ठीक है, ये सबको ही पता है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि कैसे हेल्प करेगा। सबसे पहले तो फर्स्ट इट विल टेस्ट, ये टेस्ट होगा लीडरशिप का, ये टेस्ट होगा जो बातें बोली जाती है दोनों की तरफ से। Rahul Gandhi ने एक्सेप्ट किया, PM Modi को तो खुले हाथों से एक्सेप्ट करना चाहिए कि हां हम डिबेट करते हैं, क्योंकि ये टेस्ट होगा दोनों का कि आखिरकार कौन तगड़ा लीडर है, किसके पास ज्यादा जवाब है। Rahul Gandhi के बारे में बहुत कुछ बोला जाता है, बहुत उन पे आरोप लगते हैं कि अभी पॉलिटिकल मैच्योर नहीं हुए हैं, बहुत कुछ बोल देते हैं, लेकिन कम से कम उन्होंने एक्सेप्ट किया। PM Modi तो भाई पॉलिटिकल मंझे हुए हैं बहुत जबरदस्त तरीके से, है ना। तो अब ये दोनों के बीच में जो भी आरोप प्रत्यारोप जो है वो लगाए जाते हैं, सबसे पहली बात तो इसको क्लियर होगा और एक टेस्ट ऑफ लीडरशिप हो जाएगा कि आखिरकार किसका विजन ज्यादा बढ़िया है। और सेकंड, स्ट्रेंथन डेमोक्रेसी। भाई देखो, एक आप चीज समझो कि एक डेमोक्रेसी के लिए तो ये होना ही चाहिए, वरना तो फिर क्या ही फायदा है कि कोई आएगा बोल के चला जाएगा, तो इसमें तो ये एक तरफा बात हो गई ना। अगर डेमोक्रेसी है तो दो लीडर एक दूसरे से बात कर रहे हैं, जो आप बोल रहे हो वो बता रहे हैं, देश कैसे आगे बढ़ेगा, इससे अच्छा तो कुछ है ही नहीं। डेमोक्रेसी के लिए तो ये डिबेट तो एकदम मस्ट कर देनी चाहिए कि कुछ ऐसा कानून बनाए कि आपको तीन डिबेट तो करनी ही करेंगी पड़ेंगी, अलग-अलग मुद्दों पे आप करिए, या चलो तीन नहीं, अभी शुरुआत में तो एक ही काफी है, लेकिन आप करिए डिबेट। इसमें लोगों को भी तो पता चलेगा ना, यहां पे लोगों का ही कट्टा है, लोग ही बेवकूफ बनते हैं, तो लोगों को भी ये पता चलेगा कि कितना शानदार होगा कि अगर जो दो बड़े लीडर्स हैं, हालांकि एक प्रॉब्लम है Rahul Gandhi की, वो प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट कौन है इंडिया का यही नहीं पता। मेरे हिसाब से प्रधानमंत्री मोदी तो चेहरा है, लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट होना चाहिए पहले तो कांग्रेस ही डिक्लेयर करे, इंडिया ब्लॉक डिक्लेयर करे, उसको डिबेट में खड़ा करो, है ना। तो यहाँ कांग्रेस की तरफ से गलती है कि आपने अभी तक पीएम कैंडिडेट को डिक्लेयर नहीं किया है। अगर आप ऐसा करो तो बढ़िया है, क्योंकि ये कोई गारंटी थोड़ी ना है कि मान लीजिए अगर Rahul Gandhi डिबेट जीत गए या उनका पलड़ा भारी आ, खैर जीत हार का तो फैसला, तो क्या Rahul Gandhi पीएम बन जाएँगे, या हार गए क्या Rahul Gandhi पीएम बनेंगे? तो क्या वो चेहरा है? और थर्ड सबसे जरूरी इश्यूज है ना, देखिए मुद्दे बहुत जरूरी है। पब्लिक के लिए आप क्या कर रहे हो, डिबेट में बहुत ही स्ट्रांग पॉइंट्स, क्योंकि यहां पे इज्जत का सवाल है तो बहुत ही स्ट्रांग पॉइंट्स पूछे जाते हैं, ठीक है ना, ऐसे वैसे तो पूछे नहीं जाते हैं। बहुत ही स्ट्रांग पॉइंट्स पे यहां Rahul Gandhi अपना होमवर्क करके आएँगे, PM Modi प्रॉपर तरीके से उनकी सरकार है। अब यहां पे लोगों को ना और अच्छे से बताया जाएगा तो मुद्दों पे बहस होगी। Issues are very very important. तो इसमें जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सारी चीजें एड्रेस करी जाएँगी, पब्लिक की एड्रेस करी जाएँगी। और यहां जैसे अब वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की इतनी बात हो रही है, Rahul Gandhi वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहे हैं, PM Modi ने बोला है कि आपका मंगलसूत्र लेके इनको बेच दिया जाएगा, तो इस पे Rahul Gandhi क्लैरिफाई कर सकते हैं कि आप बताओ मैनिफेस्टो में क्या है, ये क्लियर करो। PM Modi इस पे निशाना साध सकते हैं, PM Modi अपनी बात को क्लैरिफाई कर सकते हैं कि कैसे भारत जो है वो डेवलप हो जाएगा। PM Modi ने जो स्कीम्स चलाई हैं, माइनॉरिटीज कितनी बात होती है, उसको लेके अच्छा डेटा पॉइंट्स दे सकते हैं कि सबसे ज्यादा फायदा आप देखो माइनॉरिटी को हो तो जो आप इतना चिल्लाते रहते हो। Rahul Gandhi जो है वो बोल सकते हैं कि आप कांग्रेस पे इतना आरोप लगाते हो, ये कांग्रेस ने किया है। तो बात यह है कि बहुत इंपॉर्टेंट इशू, चाहे वो एम्प्लॉयमेंट का हो, चाहे वो डेवलपमेंट का हो, चाहे वो क्लाइमेट चेंज का हो, हाईलाइट हो सकता है। And the most important thing, ये चार पिलर्स हैं, अवेयरनेस। भाई देखो पब्लिक इन्फॉर्म होगी, हमको ये भूलना चाहिए नहीं भूलना चाहिए। लोगों को, लोग वोट करेंगे, लोगों को एक अच्छा विजन मिलेगा, क्योंकि जो डिबेट में बात बोल दी उस पर आपको अडिग रहना है। तो अकाउंटेबिलिटी यहां पे लीडर्स की बढ़ेगी, लीडर्स जो है ना वो ज्यादा अकाउंटेबल होंगे कि ऐसी हवा में हम कोई बात नहीं बोल सकते, और लोग ज्यादा इन्फॉर्म्ड हैं, लोगों को हमने इन्फॉर्म कर दिया, लोग अवेयर हैं इस चीज को लेकर। तो सबसे बड़ी बात यह है ना कि लोगों को पता चलेगा, और पता ही चलना चाहिए क्योंकि वोट देना है। तो मेरे ख्याल में बहुत ही अच्छा आइडिया है। आपको क्या लगता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि क्या इस तरीके की कोई डिबेट होनी चाहिए। मेरे हिसाब से तो मैं तो चार साल से बोल रहा हूं कि ऐसी डिबेट कराओ और सारे लीडर्स हर राज्य में कराओ, जहां पे भी प्रॉब्लम है, जहां पे भी, अ, जो लीडर्स खड़े हुए हैं, अगर ऐसा होगा ना तो मजा आ जाएगा। अमेरिका में कल्चर है, यूरोप में भी कल्चर है, ऐसा होता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.